Dharmpal tour channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस video में देखेंगे कि मसूर की जो खेती होती है वो किन विधि से किया जाता है। मेरे channel पे पहली बार आए हैं तो कृपया channel को subscribe करें और like करें और बेल आइकन ज़रूर दबा लें ताकि नोटिफिकेशन के द्वारा आपके पास video प्राप्त होता रहे। चलिए video शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले दोस्तों, आप कमेंट अगर करते हैं और कहां से करते हैं तो कृपया ज़रूर हमें बताएं, क्योंकि हर जगह किसान भाइयों क्या होता है कि हर जगह अलग-अलग सीज़न में खेती की जाती है। तो मैं मसूर की जो दाल होती है उसकी खेती की मैं इसमें video में दिखाया गया है। आप इस video को पूरा ध्यान से देखेंगे और समझेंगे। video को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा। क्यों क्या मसूर, कोई लोग को मसूर के बारे में जानकारी नहीं है कि मसूर होता कैसे है, और जो शहरी लोग हैं उसको खास करके पता नहीं है कि मसूर किस टाइप से होता है। जो किसान भाई हैं वो तो अच्छी भली भांति समझते होंगे। और इस video में किस प्रकार से खेती की जाती है आपको हम इसमें पूरी प्रक्रिया समझाएंगे और बताएंगे। तो कृपया channel को subscribe जरूर कर लीजिए ताकि हमारी मेहनत रंग लाएगी। चलिए video हम स्टार्ट करते हैं। मिट्टी को इस प्रकार से बढ़िया से पानी डाल करके नमी कर ले। और ये खेती जो है कब होती है, जब दिवाली का समय होता है। दिवाली जब मानसून यहाँ से बिल्कुल ख़त्म हो जाता है, बसंत ऋतु वगैरह जितने भी है, मानसून का सीज़न जब ख़त्म होता है तो हम masur ki kheti हम करने चलते हैं। कई जगह में पानी होती है, जैसे धान लगा हुआ हो या कोई तरह की फसल लगी है, उसमें जो है हम धान में जो लगा हुआ है उसमें अगर हम दिवाली के समय में ज़मीन की नमी चेक करके कि हाँ हम इसमें बीज अगर बोते हैं तो ये फसल हो जाएगा, तो उस सीज़न में क्या होता है, धान में ही आप छिड़क दें, जुताई करने का भी आपको पैसा बच जाएगा। तो ये कहानी है। तो इसमें जुताई से लेकर हर कुछ का पैसे बच जाता है। तो किसान भाइयों, आप इसको देखेंगे किस तरीक़ा से खेती हमारी जो है धान में हम बो करके हम इसको किए हुए हैं। तो इस तरीक़ा से आपको फसल देखने को अच्छा लग रहा होगा, क्योंकि इसमें जो है एक बार चावल जो लगाते हैं उसी में हम ये करते हैं। ये masur ki dal होती है, इसी को कहते हैं मसूर। और इसमें तरह तरह का जो है लोग उपाय करके खेती करते हैं। जैसे कई जगह बरसात नहीं होती है तो उसको सूखा में जो है नमी करके खेतों को जोताई करके नमी करके उसके बाद में उसमें बीज डालते हैं और तब जाके उसको masur ki kheti कर सकते हैं।
और ध्यान रहे, अगर अपना घर में अगर इस्तेमाल करते हैं तो बिल्कुल ही खाद वगैरह की इस्तेमाल ना करें, क्योंकि खाद से जो है हमारी खेती की नुकसानी होती है। सिर्फ गोबर वगैरह खेतों में डाल दे। video कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। जय हिंद।